नयायों की पुस्तक अध्याय अठाराह। दानियों का लैश को जीत कर उसमें बस जाने की कथा। उन दिनों में इसराइलियों का कोई राजा न था, और उन ही दिनों में दानियों के गोतर के लोग रहने के लिए कोई भाग ढून रहे थे। क्योंकि इसराइली गोतर के बीच उनका भाग उस समय तक न मिला था। तब दानियों ने अपने सब कुलमे से पाँच शुरुविरों को सोरा और एश्टाओल से देश का भेद लेने और उसमें देखभाल करने के लिए यह कहकर भेज दिया कि जाकर देश में देखभाल करो. इसलिए वे एपरेम के पहाडी देश में मिका के घर तक जाकर वहां टिग गए. जब वे मिका के घर के पास आये तब उस जवान लेविय का बोल पहचाना. इसलिए वहां मूड कर उसे पूछा तुझे यहां कौन ले आया है? और तू यहां क्या करता है? और यहां तेरे पास क्या है? उसने उनसे कहा मिका ने मुझसे ऐसा ऐसा व्यवाय किया है और मुझे नौकर रखा है और मैं उसका पुरोहित हो गया हूँ. उन्होंने उससे कहा परमिश्वर से सलाह ले कि हम जान ले कि जो यात्रा हम करते है वह सफल होगी वह नहीं. पुरोहित ने उनसे कहा कुशल से जाओ, जो यात्रा तुम करते हो वह ठीक यहवा के सामने है. तब वे पाच मनुष्य चल निकले और लैश को जाकर वहां के लो शांती से रहते हैं. और इस देश का कोई अधिकारी नहीं है, जो उन्हें किसी काम में रोके. और ये सिद्योनियों से दुर रहते हैं. और दुसरे मनुष्यों से कुछ व्यवार नहीं रखते. तब वे सोरा और एश्ताओल को अपने भाईयों के पास गए. और उनके समाचार ले आये हो? उन्होंने कहा, आओ, हम उन लोगों पर चड़ाई करें. क्योंकि हमने उस देश को देखा कि वहाँ बहुत अच्छा है. तुम क्यों चुपचाप रहते हो? वहाँ चल कर उस देश को अपने देश में कर लेने कमें आलस न करो. वहाँ पहुँचकर अथ में दे दिया है. वह ऐसा स्थान है, जिसमें पृत्वी भर के किसी पदार्थकी घटी नहीं है. तब वहाँ से अर्थात सोरा और एश्टाओल से दानियों के कुल के छह सो पुरुशों ने युद्ध के हतियार बांध कर प्रस्तान किया. उन्होंने जाकर यहुदा द है. वह तो किर्यत्यारीम के पश्चिम की ओर है. वहां से वे आगे बढ़कर एप्रेम के पहाडी देश में मीका के घर के पास आये. तब जो पांच मनुष्य लैस के देश का भेद लेने गए थे, वे अपने भाईयों से कहने लगे, क्या तुम जानते हो कि इन घरों में ए एक एक एपोद, कई एक ग्रोह देवता, एक खुदी हुई और एक ढली हुई मूर्ती है. इसलिए अब सोचो कि क्या करना चाहिए. वे उधर मूड कर उस जवान लेविय के घर गए, जो मीका का घर था, और उसका क्षेम कुशल पूछा. और वे छे सव दानी पुरुष फ वहां घुष कर उस खुदी हुई मूरत और एपोद और ग्रोह देवताओ और ढली हुई मूरतों को ले लिया, और वह पुरोहित फाटक में उन हतियार बांदे हुए एक सव पुरुषों के संग खडा था. जब वे पाच मनुष्य मीका की घर में घुष कर खुदी हुई म उरत को ले आए, तब पुरोहित ने उनसे पूछा यहां तुम क्या करते हो? उन्होंने उससे कहा चुप रहा और अपने मुह को हाथ से बंद कर और हम लोगों के संग चल कर हमारे लिए पिता और पुरोहित बन. तेरे लिए क्या अच्छा है? यहां कि एक ही मनुष के घरा और कुल का पुरोहित हो? तब पुरोहित प्रसन्न हुआ. सो वह एपोध, गुरोहदेवता और खुदी हुई मुरत को लेकर उन लोगों के संग चला गया. तब वे मुडे और बालबच्चों पशियोस और सामान को अपने आगे करके चल दिये. जब वे मिका के घर से दूर निकल गए थे. तब जो मुनुष्य मिका के घर के पास वाले घरों में रहते थे, उन्होंने इकटे होकर दानियों को जा लिया और दानियों को पुकारा. तब उन्होंने मुहफेर के मिका से कहा, तुझी क्या हुआ कि तु इतना बड़ा दिल लिये आता है? उसने कहा, तुम मुझ से क्यों पूछते हो, कि तुझे क्या हुआ है? दानियों ने उससे कहा, तेरा बोल हम लोगों में सुनाई न दे, कही ऐसा न हो कि क्रोधी जन तुम लोगों पर प्रहार करे और तु अपना और अपने घर के लोगों के भी प्रान को खो दे. तब दानियों ने अपना मार गे लिया और मीका यह देखकर कि वे मुझसे अधिक बलवन्त है फिर के अपने घर लोड़ गया और वे मीका के बनवाय हुए पदार्थो और उसके पुरोहित को साथ ले लैश के पास आये जिसके लोग शांती से और बिना खटके रहते थे और उन्होंने उनको त कि वह सिदों से दूर था और वे और मनुशों से कुछ व्यवार न रखते थे और वह बेत्रहोप की तराय में था तब उन्होंने नगर को दुढ़ किया और उसमें रहने लगे और उन्होंने उस नगर का नाम इस्राइल के पुत्र अपने मुलपुरुष दान के नाम पर दान रखा परन्तु पहले तो उस नगर का नाम लैश था तब दानियों ने उस खुदी हुई मुरत को खड़ा कर दिया और देश की बंधुआई के समय वह योनातान जो गेर्शुम का पुत्र और मुशा का पोता था वह और उसके वंश के लोग दान गुत्र के पुरोहित बने रहे और जब तक परमिशर का भवन शिलो में बना रहा तब तक वे मिका की खुदवाई हुई मुरत को स्थापित किये रहे